बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम, सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम।
गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे से होंगे। तो साइंस का third chapter adaptations how animal survive के बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो मैंने आपको पढ़ाया था अडाप्टेशंस फॉर द प्रोटेक्शन और उसका आधा टॉपिक मैंने कुछ पॉइंट्स पढ़ाए थे तो और कुछ पॉइंट्स हमारे रह गए थे, तो उन्हीं पॉइंट्स को आज हम कंटिन्यू करेंगे। Some animals merge with their surroundings. Merge क्या होता है? मर्ज होता है सेपरेट होना, मतलब फैलना, ठीक है। तो कुछ जानवर जो होते हैं अपने सराउंडिंग्स में मर्ज होते हैं, ठीक है। And zebras and tigers have stripes on their body. तो जेब्राज और टाइगर्स जो होते हैं उनका उनकी बॉडी पे जो वो मतलब स्ट्रिप्स होती हैं। स्ट्रिप्स का मतलब होता है कि एक किस्म का वो पट्टियाँ जैसी नहीं होती ब्लैक कलर की जेब्राज के ऊपर और टाइगर्स के ऊपर, उनको हम स्ट्रिप्स कहते हैं। तो जेब्राज और टाइगर्स की बॉडी के ऊपर स्ट्रिप्स होती हैं। These this makes them difficult to spot in the jungle. This makes them difficult to spot in the jungle. Spot होता है जगह और जंगल होता है जंगल। तो वो क्या बनाती हैं, वो एक परेशानी जंगल में उनके लिए ऐसी जगह पर जहाँ पर वो होते हैं तो उनके लिए एक परेशानी वाली सपाट बन जाती है। आ, आ, किसके लिए? उन आ, जो आप आपके जानवर, मतलब जैसे आपके आपके टाइगर्स आगे जेब्राज वगैरह वगैरह जो रहते हैं जंगल में, ठीक है। The polar bear has white fur that matches with the snow. Polar bear जो होता है उसका वाइट फर, वाइट फर फर का कसम एक किस्म होता है, मतलब उसकी जो स्किन को हम फर कहते हैं, तो वो मैच किसके साथ? स्नो के साथ करती है। जो पोलर बियर होता है वो ज़्यादातर हीली एरियाज और जहाँ पर ज़्यादा स्नो वगैरह पड़ती है वहाँ पर पाया जाता है। तो उसकी जो चमड़ी होती है वो किससे मैच करती है? स्नो के साथ मैच करती है। The stick insect looks almost like a twig. Stick insect the stick insect looks almost like a twig. तो जो uh, एक लाठी की तरह जो इंसेक्ट दिखाई देते हैं, कीड़े दिखाई देते हैं, लगभग वो एक आ, क्या होते हैं, ट्विंग की तरह होते हैं, ठीक है। So birds can not see it easily, इसलिए जो है वो परिंदे उनको आसानी के साथ नहीं देखते हैं। The chameleon changes colour blend with the surroundings. तो कैमिलियन जो है अपना कलर तभी चेंज कर सकता है सराउंडिंग्स में, ठीक है। Can you now tell why the grasshopper is green. तो आप हमें आप कह सकते हैं, क्या कह सकते हो आप हमें अब कि जो ग्रास हॉपर जो ग्रीन में ग्रास हॉपर होता है, ग्रीन कलर ग्रीन होता है। Animals living also have ways for protecting themselves. जानवर जितने भी जानदार जानवर हैं, लिविंग जितने भी आपके जानवर हैं, तो वो पानी के अंदर कब रहते हैं, अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। And always have ways the protecting themselves, ठीक है।
तो all animals living under under water also have ways of protecting themselves. तो जो uh, जानवर पानी के अंदर रहते हैं उनके बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारे तरीके हैं अपने आप को बचाने के। The cattle fish the cuttle fish has an ink sac on its body. तो एक जो कटल फिश है जो वाटर में पाई जाती है उसके बॉडी पर एक इंक मतलब स्याही के जैसे निशान होते हैं, ठीक है। When it senses danger, और उसकी जो सेंस होती है वो काफ़ी ख़तरनाक होती है। And it realise the ink making the water blue, और वो महसूस करती है कि जब वो जो इंक होती है उसकी चमड़ी के ऊपर, वो जब मेकिंग द वाटर ब्लू मतलब अगर वो कहीं रिलीज़ अगर हो जाए, अगर निकल जाए बाहर, तो हमारा पानी जो है वो ब्लू हो जाता है, ठीक है। The enemy is not able to see anything and the fish swims to safer place. तो उसमें क्या होता है, जब पानी ब्लू कलर का हो जाता है तो वो जो उसका दुश्मन होता है, मतलब उसको खाने के लिए आता है, तो वो उसको देख नहीं पाता है, मतलब उसको नहीं देख पाता है, जिसकी वजह से वो फ़िश जो होती है वो स्विम करते एक सुरक्षित जगह पर चली जाती है, जहाँ पर वो सेफ रहती है, जहाँ पर उसको कोई प्रॉब्लम या दिक्कत नहीं होती है। तो वो इंक के ज़रिए जो है वो आ, उसके दुश्मन को, उसके खा जो उसको खाना चाहता है तो उसको कुछ दिखाई नहीं देता है, तब तक वो वहाँ से स्विम करके भाग जाती है। तो ये आप यहाँ तक आज पढ़ोगे, रीड आउट करोगे अच्छी तरह। अगर आपको कहीं प्रॉब्लम या दिक्कत आती है तो आप हमें फ़ोन के ज़रिए भी अपने जो डाउट्स हैं या कन्फ्यूजन है क्लियर करवा सकते हैं, या व्हाट्सएप पे आप कमेंट भी कर सकते हैं। और इसका होमवर्क लिखकर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर देना। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Thank you so much.